क्या आप NET J R F Hindi की तैयारी करते हैं? जरूर कर रहे होंगे। अगर कर रहे होंगे तो आपको ये पता होना चाहिए कि पिछली बार का कट ऑफ कितना था, है ना? नहीं पता आपको कितना कट ऑफ था? अच्छा, तो सबसे बड़ी बात ये है ना कि अब हिंदी का जो पिछली बार था वो कट ऑफ आया ही नहीं था। क्यों नहीं आया था? परसेंटाइल स्कोर आया था। अब आप पूछोगे परसेंटाइल स्कोर क्या है सर, कट ऑफ क्या है, तो मैं आपको बताऊंगा। परसेंटाइल स्कोर का मतलब होता है कि जैसे कोई सौ नंबर में अस्सी प्रश्न सही कर रहा है तो उसको हंड्रेड मान लिया जाता है, इसको बोलते हैं परसेंटाइल स्कोर। और इस बार परसेंट आएगा, परसेंटाइल आएगा, इसका कोई अता पता नहीं है। तो अगर आप हिंदी की तैयारी कर रहे हो और आप ये जानना चाह रहे हो कि कट ऑफ कितना जा सकता है, यानी हिंदी में आपको कितने नंबर जे आर एफ के लिए चाहिए, कितने नंबर नेट के लिए चाहिए, यानी जनरल के लिए, ओ बी सी के लिए, तो आप लोग मुझे देखना चाहेंगे? यस, मैं आपको बताता हूँ। देखो, पैंसठ छाछठ परसेंट के आसपास आपका जे आर एफ जाएगा जनरल का, कितना? सिक्सटी फाइव सिक्सटी सिक्स, जिसमें नॉर्मलाइजेशन भी होगा। और अगर मैं बात करूं ओ बी सी की, ओ बी सी का आप देखोगे इकसठ से तिरसठ परसेंट के आसपास, मैक्सिमम इकसठ से चौंसठ परसेंट के आसपास जाएगा ओ बी सी का, और और एक बासठ से लेके छाछठ परसेंट के आसपास जाएगा जनरल का। और अगर आप एस सी कैटेगरी हैं तो आप बासठ के समथिंग आपका जे आर एफ हो जाएगा, पक्का डन है ना, कोई दिक्कत नहीं। अगर नेट की बात करूं तो नेट का साठ परसेंट से ऊपर कोई मतलब नहीं होता। साठ परसेंट मतलब नब्बे प्रश्न। अगर आपका साठ परसेंट सही हो रहा है और, और आप जनरल के हैं तो आपका नेट हो जाएगा। अगर आप ओ बी सी हैं और आपका कितना प्रश्न सही हो रहा है, आपके लगभग सत्तावन प्रतिशत भी सही हो रहा है ना, लगभग आप ये समझ लो पचपन छप्पन सत्तावन परसेंट ओ बी सी का, अट्ठावन परसेंट से साठ परसेंट जनरल का जाएगा, और पचपन से लेके सत्तावन तक ओ बी सी का जाएगा, तिरपन से लेके पचपन या छप्पन तक कितना जा सकता है, एस सी का जा सकता है। और ई डब्ल्यू एस की बात करूं तो ई डब्ल्यू एस वाला लगभग सत्तावन परसेंट के आसपास नेट रहेगा जनरल का, वो ई डब्ल्यू एस का, और ये आपका कट ऑफ है। फिर से बताता हूं, जनरल के हैं साठ परसेंट में नेट कंप्लीट है। अगर सत्तावन परसेंट तक नंबर आपका आ जाता है, ओ बी सी है तो भी आपका डन है। अगर आपके पचपन परसेंट नंबर आते हैं, एस सी कैटेगरी है, तो भी आपका नेट कंप्लीट है। इससे कम ही जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा। अगर आप हिंदी से तैयारी कर रहे हो तो RAHI Adhyayan Dhaam चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पे साढ़े बारह बजे मैं फ्री क्लास कराता हूँ, रात नौ बजे भी फ्री क्लास कराता हूँ। आप लोग मेरे साथ जुड़ें। मैंने बहुत सारे स्टूडेंट का सिलेक्शन दिया है क्योंकि उन्होंने मेरे साथ मेहनत की, और आप भी मेहनत करेंगे, आपकी सफलता जरूर मिलेगी। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।